नमस्कार, chanakya ias academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रश्नों से। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि अगर कोई दो देश संयुक्त रूप से किसी तीसरे देश के साथ वार्ता करते हैं तो वार्ता का यह रूप कहलाता है। चार ऑप्शन है, option A two plus one, option B one plus one plus one, option C four minus three और ऑप्शन डी वन प्लस वन। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए टू प्लस वन। हुआ यूँ कि 2018 में नेपाल के प्रधानमंत्री ओली जब चीन की यात्रा पर गए थे तब चीन ने नेपाल को टू प्लस वन वार्ता का प्रस्ताव दिया था। मतलब कि चीन और भारत एक साथ नेपाल के साथ विभिन्न मुद्दों पर बातचीत करेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने संपादकीय की ओर और ये रहा आज का पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है gaps in learning और इस संपादकीय को लिया गया है हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय GS Paper 2 में शामिल विषय स्वास्थ्य, शिक्षा, मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र, सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट 2020, यानी कि annual status of education report, मतलब असर। देखिए, असर की जो रिपोर्ट आती है तो यह रिपोर्ट राष्ट्रव्यापी सर्वेक्षण पर आधारित होता है, जिसमें भारत के प्रत्येक राज्य और ग्रामीण जिलों के बच्चों की स्कूली शिक्षा की स्थिति और बुनियादी शिक्षा के स्तर का सर्वेक्षण किया जाता है। और यह सर्वेक्षण 15 वर्षों से प्रथम नाम के एक एनजीओ के द्वारा आयोजित किया जा रहा है। असर की जो रिपोर्ट 2020 में आई है, इसके अंतर्गत 26 राज्यों और 4 केंद्र शासित प्रदेशों के 60,000 बच्चों से पूछताछ पर यह सर्वेक्षण आधारित है। और बच्चों से यह जो पूछताछ की गई है वह फोन के माध्यम से की गई है, जिसका कारण है कोविड नाइनटीन संक्रमण के कारण अभी सर्वेक्षण में भौतिक रूप से सर्वेक्षकों का उपस्थित न होना। अब यह जो शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट 2020 आई है, जरा इसके प्रमुख बिंदुओं पर गौर करते हैं। देखिए प्रमुख बिंदु क्या-क्या हैं। पहला कि सामग्री तक पहुँच। तो देखिए, सामग्री तक पहुँच में अगर पाठ्य पुस्तकों की बात की जाए तो पाठ्य पुस्तकों की पहुँच बच्चों तक कितनी है, तो इस आधार पर राज्यों के बीच में असमानता मौजूद है। वह ऐसे कि जहां आंध्र प्रदेश के मात्र 35% बच्चों की पहुंच पाठ्य पुस्तकों तक है, वहीं असम में यह आंकड़ा कितना है, 98%। वहीं अगर ऑनलाइन लर्निंग तक पहुंच की हम बात करें तो इसमें देखिए क्या स्थिति है कि मात्र एक तिहाई ग्रामीण बच्चों की पहुंच ऑनलाइन लर्निंग तक है, जबकि संपूर्ण देश के आधार पर देखें या सर्वेक्षण में शामिल जो बच्चे थे उनके आधार पर देखें तो यह आंकड़ा कितना है, मात्र 11%, मतलब 11% बच्चों की जो पहुंच है वो ऑनलाइन लर्निंग तक है। वहीं इस रिपोर्ट में यह बात भी देखी गई कि स्मार्टफोन तक ग्रामीण परिवारों की पहुंच पिछले वर्ष की तुलना में बढ़ी है। उसके साथ ही शिक्षण सामग्री को प्राप्त करने में मैसेजिंग ऐप यानी कि व्हाट्सएप जैसे ऐप की भूमिका काफी महत्वपूर्ण रही है लॉकडाउन की इस अवधि में। वहीं असर 2020 में यह बात कही गई है कि स्कूल में नामांकन ना लेने वाले ग्रामीण बच्चों के प्रतिशत में इस वर्ष वृद्धि हुई है। वह ऐसे कि 2018 में स्कूल में नामांकन ना लेने वाले ग्रामीण बच्चों का प्रतिशत कितना था, 1.8%, जबकि 2020 में यह कितना है, 5.3%। अब इसका कारण क्या हो सकता है? इसका कारण यह हो सकता है कि लॉकडाउन के नियमों में ढील दिए जाने के बाद और छोटे स्तरों पर स्कूल को खोले जाने के बावजूद भी जो माता-पिता हैं बच्चों के, वह अभी बच्चों को स्कूल भेजना नहीं चाहते हैं। वहीं देखिए आगे यह बात भी कही गई है कि माता-पिता का जो शिक्षा का स्तर है, वह शिक्षा का स्तर घर में बच्चों को जो पढ़ाया जाता है तो माता-पिता उसमें कितना संलग्न होते हैं, यह बात माता-पिता के शिक्षा के स्तर पर निर्भर करता है। वह ऐसे कि अगर मान लीजिए कि बच्चा पहली कक्षा, दूसरी कक्षा और तीसरी कक्षा में है, तो फिर पहली, दूसरी और तीसरी कक्षा के बच्चों को पढ़ाना आसान होता है, इसलिए माता-पिता का यहाँ पर प्रतिशत क्या होता है, ज्यादा होता है। जबकि अगर बच्चा आगे की कक्षा की ओर जाता है, मतलब अगर बच्चा उच्च कक्षा की ओर जाता है, आठवीं, नौवीं, दसवीं, तो फिर यहाँ पर माता-पिता के द्वारा पढ़ाए जाने वाले अगर बच्चों की बात करें या कुल माता-पिता में से कितने माता-पिता उच्च कक्षा में जो बच्चे हैं उनको पढ़ाते हैं, तो उनका प्रतिशत पहली, दूसरी और तीसरी कक्षा में जो कुल माता-पिता पढ़ाते हैं उनके प्रतिशत से क्या रहता है, कम रहता है। तो मतलब यहां पर यह है कि बच्चों को जो घरों में पढ़ाया जाता है माता-पिता के द्वारा, तो यह इस बात पर निर्भर करता है कि माता-पिता के शिक्षा का स्तर कितना है। वहीं इस रिपोर्ट में यह बात भी है कि डिजिटल अंतराल जो देश में मौजूद है, इससे सीखने की प्रक्रिया प्रभावित हुई है। और डिजिटल अंतराल का मतलब यहां पर क्या है? डिजिटल अंतराल का मतलब यहां पर यह है कि इंटरनेट कनेक्टिविटी, मतलब किस क्षेत्र तक यह मौजूद है, उसके अलावा जनसंख्या का कितना भाग सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी को जानता है। तो डिजिटल अंतराल जो देश में मौजूद है उसने सीखने की प्रक्रिया को भी प्रभावित किया है और इससे सबसे ज्यादा ग्रामीण छात्र प्रभावित हुए हैं। तो अगर हम असर रिपोर्ट की समीक्षा करें तो हम यह कह सकते हैं कि स्कूल की जो मौजूदा शिक्षण प्रणाली है उस शिक्षण प्रणाली में हस्तक्षेप करने की आवश्यकता है।
वह इसलिए क्योंकि कोविड 19 के आने के बाद और इस महामारी के प्रकोप को देखते हुए और वर्तमान में अभी इसका इलाज जो नहीं दिख रहा है उसको देखते हुए यह लगता है कि जो शिक्षा की प्रणाली है उस शिक्षा की प्रणाली में ना केवल भौतिक रूप से बच्चों की उपस्थिति हो बल्कि यह भी व्यवस्था होनी चाहिए कि बच्चों को ऑनलाइन भी पढ़ाया जाए। इसके लिए आवश्यक है कि स्कूल की शिक्षण प्रणाली में हाइब्रिड समाधान दिया जाए। फिर वहीं आगे यहां पर यह है कि जो पाठ्य पुस्तक है उस पाठ्य पुस्तक की पहुंच ज्यादातर बच्चों तक कैसे हो इसको भी सुनिश्चित किया जाए, खासकर उन बच्चों तक भी पाठ्य पुस्तक पहुंचे जो बच्चे स्कूल को छोड़ चुके हैं, क्योंकि इससे फायदा यह होगा कि अगर बच्चों के पास पाठ्य पुस्तक मौजूद होंगे तो उनके माता-पिता या उनके भाई-बहन उस बच्चे को पढ़ा देंगे। वहीं आगे बात कही गई है कि शैक्षिक मदद का जो अंतराल है, मतलब यहां पर कि हर बच्चों तक पूरे तरीके से राज्य समर्थित शैक्षिक मदद नहीं पहुंच पाती है, तो यहां पर यह जो अंतराल बना हुआ है उस अंतराल को भी पाटा जाए। इसके लिए आवश्यक है कि पाठ्य पुस्तकों सहित स्मार्टफोन की पहुंच बच्चों तक हो। और उसके अलावा जितने भी कुशल शिक्षक हैं जो अच्छी तरीके से चीजों को रखना जानते हैं उनकी मदद से एक शैक्षिक वीडियो को बनाया जाए। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है केरल और तमिलनाडु। केरल और तमिलनाडु इन दोनों राज्यों ने किया क्या है कि इनके राज्य के पाठ्यक्रम में जो जो विषय हैं उन विषयों से संबंधित उन्होंने शैक्षिक वीडियो बनाया है और उसे इंटरनेट पर अपलोड किया है। इसका लाभ यहां पर यह है कि केरल और तमिलनाडु के बच्चों की पहुंच इंटरनेट तक आराम से हो रही है और वहीं इंटरनेट पर उनको अपने पाठ्यक्रम से संबंधित जो वीडियो है वो वहां पर मौजूद है। तो मतलब ये कि सीखने की जो प्रक्रिया है वह सीखने की प्रक्रिया अनवरत रूप से जारी है। वहीं यह भी महत्वपूर्ण है, जिसकी बात हमने पहले भी की है, कि पारंपरिक जो शिक्षण प्रणाली है इस शिक्षण प्रणाली में तकनीक का समावेशन अत्यंत ही आवश्यक है, जैसा कि दक्षिण के राज्यों के द्वारा किया जा रहा है। अब हमें यह पता है कि जब तक कोरोना वायरस के विरुद्ध दवाई नहीं मिल जाती, उसका सफल परीक्षण नहीं कर लिया जाता, तब तक स्कूल में बच्चों की भौतिक उपस्थिति संभव नहीं है। तो इस स्थिति को देखते हुए केंद्र सरकार, राज्य सरकार और नागरिक ये क्या करे कि एक मंच पर आए, ताकि सीखने और सिखाने की यह जो प्रक्रिया जो कोरोना के आने से पहले से चल रही थी वह प्रक्रिया अनवरत रूप से जारी रहे। तो इस प्रकार हमने इस संपादकीय में असर रिपोर्ट पर चर्चा की है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है ट्रस्ट इन डेटा। इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper 2 में शामिल विषय स्वास्थ्य, शिक्षा, मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र, सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर और देखते हैं विस्तार के साथ। तो इस संपादकीय का आखिर आधार क्या है?
इस संपादकीय का आधार है कोविड संक्रमण से संबंधित आंकड़ा। आखिर यह बात हम कर क्यों रहे हैं? बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि देश के शीर्ष डायग्नोस्टिक सेंटर, क्योंकि इसके नाम का खुलासा नहीं हुआ, तो देश के जो शीर्ष डायग्नोस्टिक सेंटर है उसके मैनेजिंग डायरेक्टर ने यह बात कही है कि महाराष्ट्र के कुछ जिलों में वहां पर मौजूद अधिकारियों के द्वारा टेस्ट प्रक्रिया, मतलब कोरोना की जो जांच की जाती है तो उससे संबंधित जो टेस्ट प्रक्रिया है उसको वो प्रभावित कर रहे हैं। और प्रभावित करने का सीधा सा यहां पर यह है कि ये नहीं चाहते हैं कि कोरोना संक्रमण से संबंधित ज्यादा आंकड़े लोगों के सामने आए। अब जरा आंकड़ों पर गौर करते हैं तो देखिए, देश में कोरोना जांच का स्तर 29 सितंबर को कितना था? 11.1 लाख प्रतिदिन, और 29 अक्टूबर को यह आंकड़ा कितना है? 11.3 लाख प्रतिदिन। मतलब ये कि इस एक महीने की अवधि में थोड़ा सा ही सही लेकिन कोरोना जांच के स्तर में हम यहां पर क्या देख रहे हैं, वृद्धि हुई है। लेकिन अगर समान अवधि में विभिन्न राज्यों के जांच के अगर हम आंकड़े देखें तो बड़े चौंकाने वाले। वो क्यों, वो देखिए, महाराष्ट्र में जहां पर प्रतिदिन संक्रमण वह कितना है? 12.9%। इसका मतलब यहां पर है कि देश में जो प्रतिदिन संक्रमित हो रहे हैं लोग, उसका 12.9% जो संक्रमण है वो कहां पर है? महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र का जो आंकड़ा है जरा वो गौर कीजिए कि यहां पर 29 सितंबर को 1 लाख प्रतिदिन जो है वो जांच हो रही थी कोरोना संक्रमण की, जो 29 अक्टूबर को घटकर कितना हो गया? 63,000 प्रतिदिन। वहीं जरा दिल्ली की देखिए, दिल्ली में अगर हम प्रतिदिन संक्रमण की बात करें तो देश में जो कुल संक्रमित व्यक्ति हैं उसका कितना? 8.9% है। और यहां पर इस एक महीने की अवधि में जो जांच है वो जांच के प्रतिशत में गिरावट आई, कितने? 2.2% की गिरावट देखी गई है। दिल्ली के साथ एक और समस्या, समस्या यहां पर यह है कि यहां पर जितने भी कोरोना संक्रमण की जांच की जाती है उसका 75% जांच है वो किससे होता है? रैपिड एंटीजन टेस्ट के द्वारा किया जाता है। और रैपिड एंटीजन टेस्ट की सबसे बड़ी खामी यहां पर, यहां पर यह है कि इसकी जो शुद्धता है वो शुद्धता कम है, मतलब ये कि सटीकता कम है, एक्यूरेसी कम है। अब जरा बिहार की बात करते हैं। बिहार में देखिए कि प्रतिदिन संक्रमण वह कितना है कि देश में कुल संक्रमित जितने भी व्यक्ति हो रहे हैं उसका 1.6% प्रतिदिन संक्रमित लोग कहां पर हैं? बिहार में। और अगर जांच प्रतिशत में गिरावट की बात करें तो उसमें गिरावट देखी गई इस समान अवधि में कितनी? 17.2%। इसमें एक कारण यह भी बताया जा रहा है कि बिहार में नगद की कमी है, मतलब राजस्व की कमी है, इसलिए जांच सही ढंग से नहीं हो पा रहा है। और जो जांच किया भी जा रहा है वो भी किसके द्वारा किया जा रहा है? रैपिड एंटीजन टेस्ट के द्वारा। अब आंकड़ों का इस प्रकार से संग्रहण करना किसी भी दृष्टिकोण से उचित नहीं है। वहीं चिंताजनक मामला यह भी है कि देश में त्योहार का मौसम प्रारंभ हो चुका है और त्योहार के मौसम प्रारंभ होने के साथ ही लोगों के आवाजाही जो है वो बढ़ चुकी है और लोगों के आवाजाही बढ़ने से कोविड नाइन्टीन संक्रमण का खतरा वह क्या है, वह और भी बढ़ता जा रहा है। वहीं अगर हम बिहार चुनाव की बात करें तो हम यह देखते हैं टीवी में भी कि भीड़ का प्रबंधन सही नहीं है।
और भीड़ के प्रबंधन सही नहीं होने के कारण यह संभावना जताई जा रही है कि चुनावी मौसम के समाप्त होने के बाद ही बिहार में हो सकता है कि कोविड 19 संक्रमण के जो मामले हैं उन मामलों में वृद्धि हो जाए। और शीत ऋतु की शुरुआत हो चुकी है और शीत ऋतु की शुरुआत होने के साथ ही कोविड 19 संक्रमण के बढ़ने की संभावना भी काफी मजबूत होती जा रही है। और अगर गूगल मोबिलिटी रिपोर्ट पर गौर करें तो उसके अनुसार देश में ट्रैफिक की स्थिति अब सामान्य स्तर पर आ चुकी है। और यही कारण है कि दिल्ली सरकार ने राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण से जितने भी दिल्ली सरकार के पास डीटीसी बस हैं उन डीटीसी बसों को चलाने की अनुमति मांगी है। तो अब देखिए कि एक तरफ कोविड 19 संक्रमण से संबंधित आंकड़ों का सही ढंग से संग्रहण नहीं करना, वहीं हर एक स्तर पर लापरवाही का बढ़ता जाना, और इसी लापरवाही का नतीजा यह है कि महाराष्ट्र, दिल्ली, पश्चिम बंगाल और कर्नाटक में कोविड 19 संक्रमण से संबंधित जो मामले हैं वो तेजी से बढ़ रहे हैं। और देखिए, यूरोप में भी संक्रमण का मामला बढ़ चुका है। यूरोप अगर चाहे तो लॉकडाउन लगा भी सकता है, लेकिन हम लॉकडाउन नहीं लगा सकते हैं, मतलब भारत लॉकडाउन की नई पहल नहीं कर सकता है। और यूरोप में जो संक्रमण का मामला बढ़ा है तो यहां पर यह है कि कोरोना वायरस से संबंधित कोई भविष्यवाणी सही नहीं हो सकती है। तो इस समय आवश्यकता इस बात की है कि विभिन्न राज्य सरकारों के द्वारा यह जो कोरोना संक्रमण से संबंधित आंकड़े छुपाए जा रहे हैं, उन आंकड़ों के साथ जो खेला जा रहा है, यह कार्य ना करें और जो सही तस्वीर है कोविड 19 संक्रमण की, उस तस्वीर को देश के सामने पेश करें, क्योंकि यही दृष्टिकोण कोरोना महामारी संकट से निपटने के लिए उचित हो सकता है। तो इस प्रकार इस दूसरे संपादकीय में हमने यह देखा कि कोविड 19 संक्रमण से संबंधित आंकड़ों में क्या कमियां हैं और कोविड 19 संक्रमण से संबंधित आगे किस प्रकार की चुनौतियां हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है stop using the law to harass critics. इस संपादकीय को लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper 2 में शामिल विषय संघ एवं राज्यों के कार्य एवं उत्तरदायित्व के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है आर्टिकल 19(1A। अब देखिए मामला क्या है। मामला यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने पश्चिम बंगाल पुलिस के उस समन पर रोक लगा दी है जिसके अंतर्गत दिल्ली के एक निवासी को पूछताछ के लिए कोलकाता बुलाया जा रहा था पश्चिम बंगाल की पुलिस के द्वारा। अब देखिए मामला है क्या। मामला यह है कि यह जो व्यक्ति जो दिल्ली में रह रहा है और जिसे पश्चिम बंगाल की पुलिस कोलकाता पूछताछ के लिए बुला रही है, तो इस व्यक्ति ने फेसबुक पर एक पोस्ट किया।
और इस पोस्ट में इसने यह दावा किया कि पश्चिम बंगाल की सरकार ने मुस्लिम आबादी वाले इलाकों में केंद्र सरकार के द्वारा घोषित लॉकडाउन को सही रूप से लागू नहीं किया है। अब पश्चिम बंगाल की पुलिस का यह दावा है कि यह जो पोस्ट किया गया है, यह पोस्ट सांप्रदायिक सौहार्द के दृष्टिकोण से गलत है और पश्चिम बंगाल की पुलिस ने इस व्यक्ति को पूछताछ के लिए कोलकाता बुलाया। तब यह व्यक्ति कोलकाता हाईकोर्ट गया। हाईकोर्ट ने यह कहा कि यह जो व्यक्ति है जिसने पोस्ट किया है, तो इस व्यक्ति के विरुद्ध कोई भी सख्त कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, ऐसा कहा पश्चिम बंगाल की पुलिस को। वहीं यह भी बात हाईकोर्ट ने कही कि अगर पुलिस फिर से नोटिस दे तो व्यक्ति पुलिस के समक्ष उपस्थित हो। तब इसके बाद वह व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने अंतरिम रूप से वेस्ट बंगाल पुलिस के समन पर रोक लगा दी। और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वेस्ट बंगाल पुलिस के जिस समन पर रोक लगाई गई है, तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस निर्णय के द्वारा भारतीय संविधान के द्वारा भारत के नागरिकों को प्राप्त नाइनटीन वन ए के अंतर्गत जो विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है उसको संरक्षण दिया है। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी सुनिश्चित किया है कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 41 ए का दुरुपयोग ना हो पाए। यह जो सेक्शन 41 ए है, इसके अंतर्गत पुलिस के समक्ष उपस्थित होने का प्रावधान है। अब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह जो निर्णय दिया गया, यह निर्णय केंद्र एवं राज्य सरकारों के लिए यह एक इशारा है कि वे कानून का प्रयोग इस प्रकार से ना करें कि आम नागरिक परेशान हो। तो क्या ऐसा कोई कार्य केंद्र एवं राज्य सरकारों के द्वारा किया जा रहा है? तो किया जा रहा है। इसके कई उदाहरण मौजूद हैं। जैसे देखिए कि हाथरस बलात्कार मामले में जब प्रदर्शनकारियों के द्वारा विरोध किया जा रहा था, तब यूपी की सरकार ने उन लोगों के विरुद्ध राजद्रोह का मुकदमा दर्ज किया। वहीं जो गौ रक्षा कानून बनाया गया है, तो इस गौ रक्षा कानून के द्वारा कई लोगों के अधिकारों का दमन भी किया जा रहा है। वहीं अगर महाराष्ट्र सरकार की हम बात करें तो महाराष्ट्र में भीमा कोरेगांव मामले में कई लोगों के विरुद्ध उपा मतलब अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट एवं नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है। और दिल्ली में फरवरी माह में जो दंगे हुए हैं, इस दंगे में जो तथाकथित शामिल लोग हैं उन लोगों पर भी अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के और नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत मामला दर्ज किया गया है। वहीं पश्चिम बंगाल में एक प्रोफेसर को केवल इसलिए गिरफ्तार कर लिया गया कि उन्होंने एक राजनीतिक कार्टून बनाया था। अब यहां पर बात यह है कि जो बातें कही जा रही है, तो क्या उससे संबंधित कोई आंकड़े हैं या कोई आंकड़े इस बात की पुष्टि करते हैं? तो आंकड़े इस बात की पुष्टि करते हैं। नेशनल क्रिमिनल रिकॉर्ड ब्यूरो के आंकड़े, नेशनल क्रिमिनल रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार राज्य के विरुद्ध कार्य करने वाले लोगों पर दर्ज मुकदमों की संख्या जहां 2014 में 500 थी, वहीं 2019 में यह कितनी है? 7500 है। अब इन सब के बीच एक सकारात्मकता यह दिखती है, वह यह कि केरल राज्य के द्वारा राज्य पुलिस कानून में एक प्रावधान को शामिल किया गया।
और इस प्रावधान को शामिल करने का जो उद्देश्य, वह उद्देश्य यह है कि सोशल मीडिया के विरुद्ध अगर पुलिस कार्रवाई करना चाहती है या उसके विरुद्ध मामला दर्ज करना चाहती है तो फिर उसका आधार क्या होना चाहिए? विवेकपूर्ण आधार होना चाहिए। अब इन सब के बीच यह आवश्यक है कि केंद्र एवं राज्य सरकार लोकतांत्रिक मूल्यों को तरजीह दे। वह इसलिए क्योंकि लोकतंत्र में असहमति सेफ्टी वॉल्व का कार्य करता है। तो इस प्रकार हमने तीन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा की। यह रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि निम्न कथनों की सत्यता पर विचार करें। पहला कथन कि भारतीय संविधान द्वारा प्राप्त मूल अधिकार अपनी प्रकृति में निरपेक्ष है। दूसरा कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में ग्यारह मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया। सही विकल्प का चुनाव करें। ऑप्शन ए केवल पहला कथन, ऑप्शन बी केवल दूसरा कथन, ऑप्शन सी पहला और दूसरा कथन और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.